नमस्कार, आज हम सिरके वाले प्याज बनाएँगे। ये गर्मी से राहत भी देता है। इसको बनाने के लिए 20 से 30 छोटे प्याज लिए हैं, 4 से 5 हरी मिर्ची, एक बड़ा चम्मच नमक, एक चौथाई कप चीनी, एक बीटरूट, सिरका डेढ़ कप, आधा कप पानी लिया है। सबसे पहले हम छोटे जो प्याज है उनके आगे से और पीछे से काट लेंगे और उनके लाल छिलके तक हम उनको उतारेंगे। ज़्यादा मोटे छिलके तक नहीं उतारना है, हमने उसका पतला ऊपर का छिलका उतार देंगे। सभी प्याज की हमने पीछे से और आगे से काट कर उनके पतले छिलके को उतार देना है। प्याज छोटे ही चाहिए। सभी प्याज के छिलके हमने इस तरह से उतार दिए हैं। अब हम प्याज लेंगे और उसको एक्स की तरह आधा काट देंगे। इसको पूरा नहीं काटना है, सिर्फ थोड़ा सा कट लगाना है और ध्यान रहे कि ये नीचे से प्याज जो है पूरी तरह ना कटे, हमें सिर्फ थोड़ा सा ही काटना है। सभी प्याज को हम इस तरह से काट लेंगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट और जल्दी बन जाता है और खाने में भी बहुत स्वाद होता है। इसको हम चार से पाँच घंटे के बाद भी खा सकते हैं। सभी प्याज को हमने एक्स की तरह इसको बीच में से चीरा लगा दिया है। अब हमने हरी मिर्ची ली है। हरी मिर्ची को अच्छी तरह से धोकर साफ कर लिया है और बीच से हम इसको लंबे आकार में काट लेंगे। हरी मिर्ची का इसमें बहुत अच्छा स्वाद आता है, बड़ी ही अच्छी खट्टी खट्टी लगती है। बीच में से काट कर इसकी फिर हम बाद में पीछे जो इसकी डंडी है उसको भी, कैप्स को भी हम हटा देंगे, रिमूव कर देंगे। सभी मिर्ची को हमने अच्छी तरह से काट दिया है। अब हम बीट रूट लेंगे। बीट रूट का छिलका उतार दिया है। अब हम इसके छोटे स्लाइस में काट देंगे। बीट रूट ऑप्शनल है, आपकी मन है तो डालिए, नहीं तो रहने दीजिए। बीट रूट डालने से इसमें बड़ा ही अच्छा कलर आ जाता है और स्वाद भी बनता है। अब हम इनको छोटे-छोटे टुकड़ों में, छोटे क्यूब्स में काट लेंगे।
बीटरूट को हमने चुकंदर को काट दिया है छोटे टुकड़ों में। सभी चीज़ें अचार की तैयार हो गई है। प्याज को हमने एक्स के रूप में काट दिया है। बीटरूट, हरी मिर्ची, सिरके वाला प्याज चलिए बनाते हैं। एक बाउल लेंगे, बाउल में हम विनेगर, सिरका डाल देंगे और उसमें चीनी डाल देंगे, नमक डाल देंगे। मीठा आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इन सबको हम अच्छी तरह घुलने तक घोल लेंगे। नमक इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो गया है, चीनी भी अच्छी तरह से मिक्स हो गई है। अब हम इसमें प्याज कटे हुए डाल देंगे जिनको हमने पहले एक्स की शेप में काटा था। बीट रूट के कटे हुए पीस डाल देंगे। इसमें हरी मिर्ची डाल देंगे। हरी मिर्ची अगर आपका मन हो तो डालिए और एक कप हम इसमें पानी डाल देंगे। इसको फिर हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। थोड़ी देर में ही देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। बीट रूट की वजह से, चुकंदर की वजह से इसमें बड़ा ही अच्छा कलर आ गया है और सिरके वाला प्याज बनकर तैयार हो गया है। आप इसे पाँच से दस घंटे तक भी खा सकते हैं। अब हम इसको एक शीशे के बॉटल में ट्रांसफ़र कर देंगे। ध्यान रहे कि जो बॉटल है वो अच्छी तरह से सूखी होनी चाहिए। अब हम इसमें बचा हुआ विनेगर और पानी मिक्स वाला पानी डाल देंगे। दो से तीन दिन तक हम इसको रखेंगे, ढक्कन को अच्छी तरह से बंद कर देंगे। आप इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं। एक दो दिन के बाद जो है बनकर तैयार हो गया है। वाह, क्या मज़ेदार बना है। प्याज भी सॉफ्ट हो गए हैं और अच्छी तरह से इनमें सिरके का स्वाद भी चला गया है और कलर भी इनका लाल हो गया है। देखते ही मन कर रहा है कि इसको खा लिया जाए। सिरके वाला प्याज बनकर तैयार हो गया है। आप भी इसको बनाइए, खाइए और अपने अनुभव ज़रूर शेयर कीजिए। मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसको आप 10 से 12 दिन तक फ्रिज में भी रख सकते हैं। मज़ा लीजिए, आनंद लीजिए। देखने के लिए आपका धन्यवाद। नमस्कार।